नमस्कार guys, welcome to my channel scrutinizer babai. तो आज इस वीडियो में मैं अपना क्रिएशन ये क्लिप कम tablelamp जो कि लाइट वेट है, नॉर्मल मार्केट में मिलने वाले tablelamp के मुकाबले कम स्पेस लेता है, अनब्रेकेबल है और किसी भी एंगल पे एडजस्ट हो जाता है, इसको बनाना सिखाऊंगा। तो वीडियो को आरंभ करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए होगा तार। ये बेड़ा बनने वाला तार ही आपको किसी भी हार्डवेयर की दुकान में बड़ी आसानी से मिल जाएगा। अब मैं यहाँ से लगभग वन एंड हाफ फीट का तार लूँगा। आप चाहे तो इससे कम भी ले सकते हैं, लेकिन वन एंड हाफ फीट से ज़्यादा लेंगे तो डिसबैलेंसिंग का इशू अराइज हो सकता है। मैं यहाँ से तार को मोड़ के डबल कर लूँगा। वैसे सिंगल तार से भी हो जाता, पर तार जितना मोटा होगा उतना बढ़िया स्टेबिलिटी मिलेगी। अब मैं इस डबल तार को ट्विस्ट कर लेंगे। तो ये हमारा स्टैंड बन के तैयार। इसको प्रेस करके थोड़ा सा चेपटा कर देंगे। अब हमें चाहिए एक कपड़े सुखाने वाली क्लिप, और क्लिप के प्रेस करने वाली जगह पे एक होल कर दीजिए, प्रेस करने वाली जगह से थोड़ा आगे की तरफ। अब देखिए मेरे क्लिप के आगे की तरफ कैविटी बना हुआ है, तो मुझे स्पेस मिल जाता है यहाँ पे हॉट ग्लू या एम सील भरने का, तो मैं यहाँ पे छेद कर लूँगा। अब हमें तार का एक सिरा इस छेद के अंदर डाल के फिट कर लेना है। अब हम तार के सिरे को इस तरह से मोड़ लेंगे ताकि तार, अ, क्लिप के छेद के अंदर अटक जाए। अब इस तार को फिक्स रखने के लिए हम इस कैविटी को हॉट ग्लू से भर देंगे। आप चाहे तो एम सील का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि हॉट ग्लू को, अ, ठंडा होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तब तक आपको शायद ये तार इस तरह से पकड़ के रहना पड़ेगा। तो आपको इस तरह से तार को पकड़ के रखना पड़ेगा ग्लू के ठंडा होने तक। तो आप फैन के नीचे बैठ जाइए। तो ग्लू ठंडा हो चुका है हमारा और तार भी क्लिप के साथ फिक्स हो चुका है। अभी आपको मोबाइल का एक पुराना बैटरी चाहिए, ऐसा लंबा चौड़ा हो तो बेहतर है, अगर नहीं है तो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि आपको क्या करना है। और आपको चाहिए इस तरह के एक मिनी सेल्फ लॉकिंग स्विच। तो मैंने बैटरी में ये काला वाला स्विच पहले से लगा के रखा था, तो मैं इसको यूज़ करूँगा। और आपको चाहिए एक, अ, T P four zero five six battery charging module. अब हम एक पुराना डबल ए बैटरी ले लेंगे और उसका छिलका उतार लेंगे।
प्लस की मदद से आप तोड़ मरोड़ के थोड़ा सा सीधा कर लीजिए और छिलके को आगे की तरफ से थोड़ा सा मोड़ लीजिए तो ये शेड का काम करेगा। इससे लाइट की रोशनी हमारे आंखों तक नहीं पहुंच पाएगी। और हमें चाहिए 4 वोल्ट वाली एलईडीज़, इसको हमें इस छिलके में चिपका लेना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि चार एलईडी इस छिलके में थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो जाता है, तो मैं यहाँ से एक एलईडी को कट कर लूँगा और एलईडी को फेविक्विक से छिलके में चिपका लीजिए। तो इस तरह से हम लोगों का लाइट हो चुका है तैयार। और यह बैटरी का जो छिलका है वो एक तरह से हीट डिसिपेशन का भी काम करेगा। तो अभी हमें काम करना है हमारे लाइट के पावर सोर्स में। अब पावर मॉड्यूल को आप अपने सुविधा अनुसार बैटरी के किसी भी कोने पे आप चिपका दीजिए और बैटरी के जिस साइड में स्विच लगा हुआ है आपको उसी साइड में चिपका लेना है। लेकिन सबसे पहले मैं बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ एक रेड वायर लगाऊंगा और पावर मॉड्यूल को मैं हॉट ग्लू से स्विच के डायगोनली बैटरी पे चिपका दूंगा और रेड वायर को आपको पावर मॉड्यूल के बी प्लस पे सोल्ड कर देना है। अब वापस चलते हैं हम अपने लाइट पे। अब हमें ले लेना है दो लंबा वायर। अब जैसे कि मैंने तार का लेंथ 1.5 फीट लिया था तो मैं वायर का लेंथ 1.5 फीट से 5-6 इंच ज़्यादा रखूँगा। अब हम ब्लैक वाला वायर को एलईडी के किसी भी नेगेटिव टर्मिनल के साथ सोल्ड कर देंगे और एलईडी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ रेड वाला वायर को। अब हम लाइट को ग्लू गन या एमसील के ज़रिए स्टैंड के साथ जोड़ लेंगे और इन वायर्स को तार में एक एक करके लपेट लेंगे। यहाँ पे मैं पाँच रुपया मीटर वाला वायर को यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहे तो इंसुलेटेड कॉपर वायर भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमने रेड वायर को लपेट लिया है, सिमिलरली हम ब्लैक वायर को भी लपेट लेंगे। तो मैंने दोनों कलर के वायर्स को लपेट लिया है और लपेट लेने के बाद इस तरह से दिखेगा। और फिर हम अपने लाइट सोर्स को पावर सोर्स के साथ हॉट ग्लू के ज़रिए चिपका लेंगे और क्लिप को आपको बैटरी के उसी तरफ में चिपकाना है जिस तरफ में पावर मॉड्यूल और स्विच है। अब मैंने सारे एलिमेंट्स को बैटरी के एक ही साइड में क्यों चिपकाया है, दूसरे साइड को क्यों यूज़ नहीं किया है, वो भी मैं आगे बताता हूँ। अब पावर मॉड्यूल के बी प्लस को हमें बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ सोल्ड कर लेना है और पावर मॉड्यूल के बी माइनस को हमें बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ सोल्ड करना है। और यहाँ पे मैंने स्विच को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ सोल्ड किया है और लैम्प का जो पॉजिटिव वायर है उसको पावर मॉड्यूल के आउट प्लस के साथ सोल्ड कर लेना है और लैम्प का जो नेगेटिव वायर है उसको स्विच के दूसरे वाले लेग के साथ सोल्डर कर लेना है। और थोड़े मोड़े जो लूज वायर्स रहेंगे उनको यहाँ वहाँ भटकने से रोकने के लिए मैं ग्लू गन के ज़रिए उनको क्लिप में चिपका दूंगा। लेकिन उससे पहले हम क्लिप को बार बार खोल के देख लेंगे कि वायर का कितना पोर्शन को लूज़ रखना है हमें। अब हम पावर मॉड्यूल पे एक बार यूएसबी केबल को लगा के देख लेंगे कि हमारा बैटरी चार्ज होता है कि नहीं।
तो रेड एलईडी जलने का मतलब है हमारा बैटरी सक्सेसफुली चार्ज हो रहा है। अभी मैं आपको बताता हूँ, अगर आपके पास लंबा चौड़ा बैटरी नहीं है, छोटा बैटरी है, या फिर आप सिलेंड्रिकल बैटरी यूज़ करना चाहते हैं तो आप पीवीसी शीट या फिर प्लाई का एक लंबा चौड़ा टुकड़ा यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो प्लाई का टुकड़ा लाइट वेट होना चाहिए और उसमें अपना सारा कंपोनेंट्स अपने सूझबूझ के अनुसार चिपका लीजिए। दूसरी बात, मैंने सारे कंपोनेंट्स को बैटरी के एक ही साइड में इसलिए चिपकाया है ताकि किसी भी फ्लैट सरफेस में हमारा लैम्प स्टैंड हो सके। Now is testing time. तो आप देख सकते हैं कि 4 वोल्ट के सिर्फ तीन S M D L E D से जो हमें प्रकाश मिल रहा है वो मार्केट में मिलने वाले चाइनीज़ tablelamp के मुकाबले मुझे ज़्यादा ब्राइट और बढ़िया लगा है। और ये Asus Zenfone Max Pro M1 का जो मैंने जक्स्टागर से बैटरी ख़रीदा था वो अब फूल के इटालियन रेवियोली बन चुका है। और इसके फूलने से मैं दावे के साथ ये कह सकता हूँ कि ये ऑलरेडी यूज़ किया हुआ लेकिन मैक्स प्रो एम वन का ओरिजिनल बैटरी था। और आप इस लैंप को टॉर्च के जैसे भी यूज़ कर सकते हैं। और एक सिंगल फुल चार्ज में मुझे 2000 एम एच के बैटरी से कंटिन्यू 6 घंटे के ऊपर तक का बैकअप मिला। तो मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, बाय बाय। वीडियो पसंद आए तो लाइक।